दोस्तों अगर आपको भी पैसे की जरूरत है, अगर आप loan लेना चाहते हो, कई बार बैंकों के चक्कर काट चुके हो, कई जगह पे जा चुके हो, लेकिन आपको loan नहीं मिल रहा है, लेकिन आपको loan लेना है, तो भाई मैं कहता हूं कि आप इधर उधर के चक्कर काटना बंद करके, बल्कि जो प्रधानमंत्री के द्वारा एक गवर्नमेंट स्कीम चलाई जा रही है उसके स्कीम के तहत आप यहां से पैसा ले सकते हो, यानी कि loan ले सकते हो। और loan का सबसे बड़ा जो फायदा होने वाला मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि मैं अपना खुद का यहाँ पर छह लाख रुपए loan के लिए अप्लाई किया। छह लाख रुपए मैं आपको खुद दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि डेढ़ लाख रुपए की तो सिर्फ सब्सिडी मिल जा रही है, डेढ़ लाख रुपए की सब्सिडी मिल जा रही है। बच्चे जो यहाँ पर और अमाउंट है उस अमाउंट को मुझे पे करने के लिए पूरा पूरे पंद्रह साल का टाइम मिल रहा है। और यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो भी बहुत कम, मात्र नौ परसेंट का है। कैसे इस loan को लेना है, कैसे आप इसको ले सकते हो, क्या प्रोसेस होने वाला, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। इस वीडियो को पूरा पूरा ध्यान से और स्किप किए बगैर देखना, तभी आपको समझ में आएगा कौन सी चीजें कहां पे फिलअप करनी है। नहीं तो कहीं भी छोटी मोटी गलती करोगे फिर आपका loan अटकेगा, बाद में आप बोलोगे भैया आपने तरीके से बताया नहीं था। क्योंकि तो आपको तरीके से सिर्फ सुनना है, पांच दस मिनट पंद्रह मिनट का अपना टाइम देना है, उसका पूरी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। वीडियो पूरा देखने के बाद ही सही, लेकिन वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों loan को अप्लाई करने के लिए सिंपल से आपको गूगल क्रोम में आ जाना है। आने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे जन समर्थन, जो सबसे पहली वेबसाइट मिलेगी वो आप देखेंगे यहाँ पर गवर्नमेंट की वेबसाइट है। सिंपल से आप इस पर क्लिक कर देंगे। इस पेज पे आते ही दोस्तों देखेंगे एक अलर्ट दिया गया है, उस अलर्ट को बड़े ध्यान से समझिएगा, ये जरूरी बात है। जब भी दोस्तों आप कहीं से भी loan के लिए अप्लाई करेंगे तो देखते हैं कई बार आपके पास स्पैम कॉल वगैरह आने लग जाती है, आपसे पैसे की डिमांड की जाती है कि आप भैया अपना प्रोसेसिंग फीस दे दो, जीएसटी दे दो, आपका loan मिल जाएगा। यहाँ बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया गया है, बोला जा रहा है कि आपके पास यहाँ इस वेबसाइट के जरिए या इस loan के माध्यम के, इस loan के रिगार्डिंग आपके पास कोई भी कॉल मैसेज वगैरह नहीं आएगा और इस loan को लेने के लिए आपको पहले से कहीं पर कोई भी पैसे देने की जरूरत नहीं है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है, नहीं तो कहीं आपके साथ कोई फ्रॉड हो जाए। तो चलिए हमने इसको यहाँ पे देख लिया और सिंपल से हम यहाँ पे कट कर देते हैं। सो दोस्तों आप देख सकते हैं जो ये गवर्नमेंट की वेबसाइट है और यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया गया है जो loan है वो loan की पांच कैटेगरी है। कौन कौन सी कैटेगरी, चलिए इसको हम ध्यान से देख लेते हैं। सबसे पहला loan होता है आपका एजुकेशन loan, यानी कि आपको अगर एजुकेशन यानी अपनी पढ़ाई लिखाई के लिए loan को लेना है, ग्रेजुएशन करने के लिए loan लेना है तो आप यहाँ से loan ले सकते हैं। दूसरा होता है एग्री loan, जो कि किसान क्रेडिट कार्ड वाला loan होता है, अगर आप उसको लेना चाहो तो आप उसको यहाँ से ले सकते हो। जो तीसरा loan है वो भी यहाँ पे देखें किसान के लिए है, जो कि एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर loan है। और जो चौथा loan है वो देखेंगे बिजनेस एक्टिविटी loan है, यानी कि अपने बिजनेस को आप बढ़ाना चाहते हो, बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, वो भी loan आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और जो पांचवा loan है आप देखें लिवलीहुड loan है, जिस loan को भी आप यहाँ पे आसानी के साथ ले सकते हो। सो फाइनली दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर एक नहीं बल्कि पांच तरह के loan मिलते हैं जो कि आपकी सभी जरूरतों को पूरा किया जा सकता है। फिलहाल हम यहाँ पे जो loan apply करने वाले हैं उस loan का नाम होने वाला है बिजनेस loan, क्योंकि ज्यादातर लोगों की जरूरत यही होती है कि उनको अगर अपना बिजनेस स्टार्ट करना है या उन्होंने अपना बिजनेस पहले से स्टार्ट कर रखा है तो उसको अपने loan लेकर के उसको और बढ़ाया जा सकता है। तो यहाँ पे कितना loan मिलेगा, कितना इंटरेस्ट लगेगा, किस तरीके से अप्लाई करना, चलिए पूरी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सो दोस्तों बिजनेस loan को अप्लाई करने के लिए सिंपल से यहाँ पे पहले चेक एलिजिबिलिटी पर आप क्लिक कर देंगे।
एक बात मैं आपको पहले से क्लियर कर चलना चाहूंगा, आपके मन में आ रहा है मुझे अगर एजुकेशन loan लेना हुआ या कोई और loan लेना हुआ तो हम उसको कैसे अप्लाई करेंगे, तो मैं बताना चाहूंगा जो पांचों loan है उन लोनों को अप्लाई करने का प्रोसेस बिल्कुल सेम है, बस ये रहेगा कि आपका loan की कैटेगरी अलग हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहला चीज पूछा जाता है उससे ये डिसाइड होता है कि जो आपको loan दिया जा रहा है, loan की कैटेगरी आपने पांच देखी होगी लेकिन स्कीम बारह है, तो उसमें से ये डिसाइड हो जाता है कि भाई आपको कौन सी कौन सी स्कीम देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। तो सबसे पहले पूछा जाता है कि आपको यहाँ पे हैंडलूम वर्क मतलब कोई काम करना है उसके लिए आप लेना चाहते हो, या फिर यहाँ पे एनुअल स्कैवेंजर के लिए लेना चाहते हो। तीसरा होता है स्ट्रीट वेंडर, यानी कि अगर आपको रेडी वगैरह का काम करना है उसके लिए लेना चाहते हो, या फिर आपको ऐसा लगता है यार जो मैं करना चाहता हूँ वो चीज़ इसमें नहीं दिखाई जा रही है, तो कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। सिंपल सा आपको यहाँ पे चौथा वाला अदर बिजनेस loan, सिंपल सा आप इस पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों जैसे हम यहाँ पर अदर बिजनेस loan पे क्लिक करते हैं, इसके बाद जस्ट आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि select type of business activity you are doing, यानी कि जो आप अपने बिजनेस के लिए loan लेना चाहते हो आपका नया बिजनेस स्टार्ट करने वाले हो या पहले से कोई बिजनेस आप कर रहे हो और उस बिजनेस में और बढ़ाना चाहते हो, बढ़ाने के लिए आप पैसा यहाँ से लेना चाहते हो। तो फिलहाल हम यहाँ पे बिल्कुल मतलब हमारा ये नया बिजनेस स्टार्ट करने वाले, हम न्यू पे क्लिक कर देंगे। फिर इसके बाद पूछा जाता है कि क्या आप आठवीं क्लास पास हैं, अगर पास हैं तो आप यस पे क्लिक करिए, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपसे पूछा जाता है कि क्या आपने ईडीपी ट्रेनिंग लिया हुआ है, अगर आपने लिया हुआ तो ठीक है, नहीं लिया तो सिंपल सा नो पे क्लिक कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद पूछा जाता है कि select nature of your business, जो आप बिजनेस करने वाले हो उस बिजनेस के कैसा होने वाला, मतलब कुछ बनाने वाले, मैन्युफैक्चरिंग करने वाले हो, या फिर आपका जो बिजनेस यानी किसी को बिजनेस हो गया सर्विस, जैसे कहते हैं ना सर्विस दे रहा हूं बस मेरा काम तो सिर्फ सर्विस देने का। तीसरा ये है कि ट्रेडिंग करना, यानी माल इधर से लिया उधर आपको दे दिया तो ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो भाई इनमें तीनों में से कौन सा, तो भाई यहाँ पे फिलहाल हमारा यहाँ पे बिजनेस सर्विस वाला होने वाला है, तो हमने इसको अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। इसके बाद पूछा जा रहा है सेलेक्ट your gender, मतलब आप मेल हैं या फीमेल हैं, तो यहाँ पर हम मेल है तो मेल सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूछा जाता है सेलेक्ट your social category, यानी कि आप किस कैटेगरी में आते हैं, जैसे कि आप जनरल में आते हैं, ओबीसी में आते हैं, जिसमें भी आते हो आप उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिलहाल यहाँ पर मैं जनरल में आता हूँ, मैंने जनरल सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद दोस्तों पूछा जाता है क्या आप यहाँ पे एक्स सर्विस मैन है या फिजिकल हैंडीकैप हैं, अगर आप हैं तो यहाँ पे आप यस पे क्लिक करिए, नहीं तो सिंपल सा नो पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ स्टेट के नाम दिखाए गए हैं, क्या आप उस स्टेट से आते हैं, अगर आते हैं तो यस पे क्लिक करेंगे, नहीं तो नो पे क्लिक कर देंगे। सारे स्टेट के नाम यहाँ पे ऑलरेडी पहले से मेंशन किए गए हैं, जो कि आप यहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है। तो फिलहाल मैं इस स्टेट से नहीं आता हूँ तो यहाँ पर सिंपल सा मैं यस पे क्लिक कर देता हूँ। मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेरा होम टाउन यूपी से, अगर आप यूपी से तो प्लीज कमेंट करिएगा, अगर आप हरियाणा से प्लीज लाइक करिएगा। और जस्ट इसके बाद यहाँ पे पूछा था सेलेक्ट your location, जो आप जिस लोकेशन पे रह रहे हो वो लोकेशन आपका शहरी है या फिर ग्रामीण इलाका है, तो आप इसको अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो, यानी कि अर्बन या रूरल। फिर भी दोस्तों मैं यहाँ पे आपको क्लियर करना चाहूंगा, जो अर्बन लिखा हुआ है इंग्लिश में उसका मतलब हो गया आप शहर में रहते हो, और जो रूरल लिखा हुआ है उसका मतलब हो गया आप ग्रामीण में रहते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे अर्बन टाइप कर देता हूँ क्योंकि मैं शहर के साइड में रहता हूँ, ठीक है। इसके बाद फिर आपसे यहाँ पूछा जाता है select type of application beneficiary, यानी कि ये जो आप बिजनेस जिस loan के लिए अप्लाई कर रहे हो वो इंडिविजुअल होने वाला है, यानी कि आपका अपना होने वाला, या फिर आपका ग्रुप के साथ या फिर पार्टनरशिप में कर रहे हो। तो यहाँ पे फिलहाल मैं इसको इंडिविजुअल सेलेक्ट कर देता हूँ। और इसके बाद सबसे जरूरी चीज है जिसको आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, क्योंकि जब बात पैसों की आएगी जिसके लिए आप इस loan को अप्लाई कर रहे हो, उसको पॉइंट को बड़े ध्यान से देखिए, इसकी बिल्कुल मत करिएगा। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो आप काम चालू करने वाले, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है ना इंटर एस्टिमेटेड प्रोजेक्ट कॉस्ट, जो ये चीज लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ का मतलब ये हो गया कि आप जो काम करना चाहते हो, जैसे मैं अपना एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहता हूँ, मुझे लगता है कि छह लाख रुपए मुझे टोटल उसमें खर्चा आएगा, छह लाख रुपए, तो ठीक है भैया मैं यहाँ पे छह लाख रुपए डाल लेता हूँ। ठीक है, आप अपने हिसाब देख लीजिए, आपको जितनी जरूरत हो आप उसके हिसाब से यहाँ पे एंटर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं इसको छह लाख रुपए कर दिया। ठीक है, छह लाख रुपए मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब इसके बाद पूछा जाता है enter the amount your plan to invest you your own source, मतलब आपकी तरफ से आप अपने पास कितना पैसा रखे हो इस प्रोजेक्ट, यानी कि अपने बिजनेस को स्टार्ट कर रहे हो, तो आपके पास भी तो कुछ पैसा होगा, या सारा फिर सिर्फ भगवान के भरोसे या फिर गवर्नमेंट के भरोसे बैठे पड़े हो। तो ऐसा बिल्कुल नहीं भाई, मेरे पास भी दो लाख रुपए, तभी मेरे दिमाग में आइडिया आया कि यहाँ से मैं loan लेता हूँ और मैं अपना काम स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, इसलिए मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ। तो फिलहाल मैंने यहाँ पर दो लाख रुपये अपना भी इंटर कर लिया कि भाई मेरे पास दो लाख रुपये हैं। ठीक है, तो चलो मैंने यहाँ पर अपना इंटर कर लिया दो लाख रुपये। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि रिक्वायरमेंट loan अमाउंट, मतलब अब देखो जैसे छह लाख का मेरा टोटल बिजनेस होता है, चार लाख दो लाख रुपए मेरे पास है, तो चार लाख रुपए तो मुझे गवर्नमेंट से लेने हैं ना, बिल्कुल क्लियर हो गया। इसी तरीके से आप अपना हिसाब देख लेना, आपके पास कितने पैसे, आपको कितने पैसे की जरूरत है, तो सारी चीजें यहाँ पर आपको कैलकुलेशन करके निकल भी जाएगी। तो अभी फिलहाल हमें यहाँ पे कैलकुलेट एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना पड़ेगा, हमने इस पे क्लिक कर दिया। सो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे लिखा हुआ है congratulation you are eligible to business activity loan listed below, यानी कि आपको जो loan apply कर रहे हो इसके लिए आपको यहाँ पर दो कैटेगरी दिखाई जा रही है, या फिर कह सकते हैं दो स्कीम दिखाई जा रही है। उन दोनों स्कीम में से आप किसी भी एक स्कीम को चॉइस कर सकते हो, लेकिन हमें पहले ये तो डिसाइड करना पड़ेगा दोनों में से हमारे लिए कौन से बेटर है। तो सबसे पहला जो स्कीम है आप यहाँ देख सकते हैं, उस स्कीम का नाम है prime minister employment generation programme, यानी कि PMEGPY। इसके तहत आप देखेंगे जो हमारा loan का अमाउंट होता है चार लाख रुपए है। यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया एलिजिबल सब्सिडी अमाउंट एक लाख पचास हजार रुपए का हमें यहाँ पे सब्सिडी दी जा रही है गवर्नमेंट की तरफ से, सबसे अच्छी बात है, यानी कि एक लाख पचास हजार रुपए हमें यहाँ पे छूट दी जा रही है। जो मंथली ईएमआई आएगी वो आएगी चार हजार साठ रुपया मात्र, जो कि नौ परसेंट के हिसाब से ही आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे लगेगा। और जो टाइम दिया जा रहा है वो पंद्रह साल तक का टाइम दिया रहा है, यानी कि पंद्रह साल तक आपका टाइम बहुत ज्यादा हो जाता है, यानी कि ओके की रिपोर्ट में। लेकिन हमें लगता है कि एक बार हम यहाँ पे दूसरी वाली स्कीम को देख लेते हैं, क्या हमें उससे बेटर वहां पे देखने को मिलता है। सो दोस्तों यहाँ पे हम नीचे स्क्रॉल करते हैं, जो हमारी दूसरी स्कीम है वो है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, यानी कि PMMY। और इसमें देखेंगे जो आपका loan अमाउंट सेम वही चार लाख रुपए है। यहाँ पे मंथली ईएमआई आठ हजार पाँच सौ रुपए आएगी और यहाँ पर भी रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा बढ़ जाता है, यानी कि दस परसेंट का आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा। और यहाँ पे जो ट्यूनर टाइम है वो आपको कम दिया जा रहा है, यानी कि पांच साल का दिया जा रहा है, इसलिए आपकी ईएमआई बढ़ जा रही है। सो दोस्तों इन सबको देखने के बाद मुझे लगता है कि जो पहला वाली स्कीम है वो आपके लिए ज्यादा बेटर रहने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आपको एक लाख पचास हजार रुपये सब्सिडी मिल जाती है और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी आपको वहां से कम देखने को मिल जाता है और ट्यूनर टाइम मतलब आपको बहुत ज्यादा टाइम देखने को मिल जाता है रीपेमेंट करने के लिए। तो चलिए फिलहाल हम यहाँ पे पहले वाले को सेलेक्ट करते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी दिक्कत हुई है, आपने कुछ मिस यहाँ पे कर दिया है कोई चीजें, सही करनी है तो यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके उसको आप सही भी कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपने जितनी चीज़ें फिलअप करी है सब कुछ सही है तो सिंपल से यहाँ पे लॉगिन टू अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। इसके जस्ट बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो कैप्चर कोड दिखाया जा रहा है उस कैप्चर कोड को आप फिलअप कर देंगे। इसके बाद जो यहाँ पर एक बॉक्स मिल रहा है जो टर्म कंडीशन है, सिंपल से आप उस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे ध्यान रखिएगा यहाँ पे तीन चीजें दी गई हैं, जैसा कि एक है प्राइवेसी पॉलिसी जो कि आप इस loan को लेने वाले हो उसको आप यहाँ पे रीड कर सकते हो कि क्या क्या इनकी पॉलिसी होने वाली है। दूसरा इसकी जो टर्म कंडीशन है उसको आप देख सकते हो। इसी तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पे डिस्क्लेमर वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इसको भी आप रीड कर सकते हैं या स्क्रॉल डाउन कर देंगे। फिर यहाँ पर आपको बॉक्स मिल जाएगा, इस बॉक्स पे क्लिक कर देंगे, फिर एग्री वाला हाईलाइट हो जाएगा, सिंपल से आप एग्री पे क्लिक कर देंगे। जस्ट इसके बाद फिर आपको यहाँ पर गेट ओटीपी वाला हाईलाइट होगा। अब अब गेट ओटीपी पर आप क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे loan को अप्लाई करने के लिए कंटिन्यू करने से पहले एक बार आपको ये भी जानना जरूरी है कि जो भी आप यहाँ पे स्कीम को चॉइस कर रहे हो उस स्कीम में आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, किस तरीके से आप यहाँ पे बेनिफिट्स ले सकते हो। अगर आपको उसको देखना हुआ तो सिंपल से आप यहाँ पर व्यू स्कीम डिटेल पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपको इंट्रोडक्शन भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको बेनिफिट क्या मिल रहा है इस loan के माध्यम से, इस स्कीम के माध्यम से आपको वो भी देखने को मिल जाएगा। कौन कौन इसके लिए एलिजिबल है वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। ये सारी जानकारी भी आप यहाँ से देख सकते हो, अप्लाई कर रहे हो तो आप देख भी सकते हो। हालांकि यहाँ पे देखिए बहुत सारी चीजें लिखे हैं, अगर मैं सबको पढ़ने लगूंगा वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। मुझे लगता है कि वीडियो के एंड में अपना एक ओवरव्यू दे दूंगा मैं कि किस तरीके से कौन किस तरीके से इसको अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो फिलहाल अभी मैं यहाँ से बैक कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों हमने पहली वाली स्कीम को डिसाइड किया हुआ था जिसमें हमें 4 लाख का loan दिया जा रहा है, जिसमें 1.5 लाख रुपए की सब्सिडी दी जा रही है और यहाँ पे जो ईएमआई है और ईएमआई काफ़ी कम आएगी और 15 महीने का नहीं बल्कि 15 साल का टाइम दिया जा रहा है। इस वाले loan को हम चॉइस करना चाहते हैं तो इसके लिए सिंपल हम यहाँ प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों रिव्यू डिटेल आपको दिखाया जाएगा, यानी कि अभी तक आपने इस loan को लेने के लिए जितनी भी जानकारी यहाँ पे फिलअप करी थी वो सारी चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हो, उसको वेरीफाई कर सकते हो कि सारी चीज़ सही है या नहीं है या कोई चीज़ हमारे से मिस्टेक हुई है, ठीक है। सारी चीज़ जानकारी, जैसे कि आपको loan कितना चाहिए, जैसे मैंने बताया ना कि मेरा जो काम है मुझे उसके लिए 6 लाख रुपए की जरूरत है, जिसमें से 2 लाख रुपए मेरे पास ऑलरेडी पहले से, तो ये सारी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। फिर भी लगता है कोई दिक्कत है यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके इसको एडिट कर सकते हो। लगता है सब कुछ ठीक है, सिंपल सा कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको प्रोसेस पे कर देंगे क्लिक। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे prime minister employment generation programme इस पोर्टल पे आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ आने के बाद हल्का सा आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो कि अप्लीकेंट फॉर न्यू यूनिट लिखा हुआ आएगा। सिंपल सा आपको इस पर अप्लाई वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसके जस्ट बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है, सारी चीजों को अच्छे से समझना है। यहाँ आने के बाद आपके सामने एक पेज खुलेगा, जिस पेज में आप देखेंगे यहाँ बहुत सारी जानकारी है जो आपको फिलअप करनी है, जिसमें कि आपका सारा कुछ जो भी डिटेल आप फिलअप करने वाले, जैसे यहाँ पे आधार कार्ड नंबर हो गया, इसके बाद देखिए आवेदक का नाम हो गया, और इसके बाद जितनी भी जानकारी जैसे phone number, email ID, address वगैरह सारी जानकारी जो शेयर करने वाले हो, ध्यान रखिए यहाँ पे जो मास्टर माना गया है वो आधार कार्ड है, यानी कि आधार कार्ड के हिसाब से अपनी सारी जानकारी को आप यहाँ पर फिलअप करोगे। और जो भी यहाँ पे आपको फिलअप करना उस चीज के लिए बड़ा अच्छा काम किया गया है, उसको हिंदी और इंग्लिश में लिखा गया ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए कि कौन सी चीजें कहाँ पर फिलअप करनी है। ये सारी जानकारी आपको फिलअप कर देनी है।
इसके अलावा दोस्तों जब इस एप्लीकेशन को आप फिलअप कर रहे हो फिर भी कहीं कोई समस्या आती है कि कहां पर क्या चीज फिलअप करनी है, समझने में कोई प्रॉब्लम आती है, तो यहां पर देखिए, यहां पर बिल्कुल गाइडलाइंस आपके लिए बनाई गई है कि किस तरीके से आप इस फॉर्म को फिलअप करोगे। यहां पर आप स्क्रॉल करके इसको पूरे तरीके से देख सकते हो और इसको फॉलो करते हुए आप इसको फिलअप कर सकते हो। पूरी जानकारी आपको यहाँ पे देखने को इस तरीके से मिल जाएगी। सारा कुछ फिलअप कर देने के बाद आपको सिंपल से यहाँ सेव एप्लीकेंट डाटा पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स रहेंगे वो सारे डॉक्यूमेंट्स भी आपको यहाँ पर अपलोड करने पड़ेंगे, जैसा कि यहाँ पर देखिए लिखा भी गया है। इसके बाद जैसे आप फाइनल सबमिट करते हैं यहाँ पर, इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर भी देखेंगे आपका यूजर आईडी और पासवर्ड आ जाता है, जिसको आपको संभाल के रखना है, उसको प्रिंट आउट भी करके रख लीजिएगा ताकि फ्यूचर में जब भी आपको उसकी जरूरत पड़े तो आप उसका यूज कर पाए। ठीक है, ये सारा कुछ आपने कर लिया कंप्लीट। अब क्या करना है वो ज्यादा जरूरी बात है। जैसा कि आप यहाँ पे अपना एक बैंक अकाउंट भी तो दोगे, एक बैंक अकाउंट नंबर दोगे, जिस बैंक अकाउंट में अपने पैसे को रिसीव करोगे, तो जिस बैंक के डिटेल आप यहाँ पे फिलअप कर रहे हो, तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपने यहाँ पे दिए हो, जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड, अपना एड्रेस प्रूफ, जितने भी सारी जानकारी आपने शेयर करी है, वो सारे डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी ले लेनी है। और जो आप यहाँ को, जो आपको यहाँ पर यूजर आईडी पासवर्ड दिया गया है, इसका प्रिंट आउट लेना है। और जिस बैंक की डिटेल आपने फिलअप करी हो, जिस बैंक अपने पैसे को रिसीव करना चाहते हो, उस बैंक में जाना और सारे डॉक्यूमेंट को सबमिट करवाना है। फिर सारे डॉक्यूमेंट्स आपके वेरीफाई होंगे, उसके बाद जाकर के आपको ये पैसा दिया जाएगा। सो दोस्तों यहाँ पर मैं अपना कुछ आपको पर्सनल एक्सपीरियंस या फिर जो मेरा अनुभव है मैं आपके साथ अपना वो शेयर करना चाहूंगा। प्लीज कमेंट कर जरूर बताइएगा क्या आपको भी ऐसा लगता है। देखिए ये जितनी भी जानकारी होती है या फिर जितनी भी स्कीमें निकाली जाती है, हमेशा ये जो मध्यम वर्ग के लोग होते हैं या फिर गरीब लोग होते हैं उनके लिए निकाली जाती है, ताकि उससे लोग अपना फायदा उठाएं। फायदा उठाने के बाद कुछ ना कुछ अपना रोजगार चालू करें या loan लें या फिर जो भी चीजें हैं वो चीजों को कर पाए हो, उनके लिए सारी चीजें स्कीम लाई जाती है। और मुझे लगता है जब उसको रियलिटी देखा जाता है, धरातल पर उसको उतार के देखा जाता है, तो यही होता है जितने गरीब लोग होते हैं, जितने मध्यम वर्ग के लोग होते हैं, वो सिर्फ डॉक्यूमेंट के चक्कर में चक्कर काटते जाते हैं और उनको मिलना जुलना कुछ नहीं हो पाता, लास्ट जाकर थक हार के बैठ जाते हैं। लेकिन जब वही बात होती है जो अमीर है उनको और अमीर बनाने के लिए सारी स्कीम फायदा तो उन्हीं को मिल जाता है। ये मेरा अपना ओपिनियन है, आपका कहना क्या कहना प्लीज कमेंट कर जरूर बताइएगा। और अगर आपने यहाँ से loan लिया हुआ है, अगर आपको loan मिला हुआ, कितने का loan मिला हुआ, प्लीज इसके बारे में भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखिए इसके बारे में मेरे पास एक दो बार कमेंट आया था, कुछ मेरे जानने वाले लोग हैं, उन्होंने मेरे से बोला यार इसके बारे में वीडियो बना दीजिए, थोड़ी सी जानकारी मिल जाएगी तो शायद हमारा या किसी का काम हो जाए तो अच्छी बात रहेगी। हालांकि जैसे वो अप्लाई करते हैं, अगर उनको loan मिलता है, मैं उसके बारे में भी आप लोग बता दूं हमको loan मिला कि नहीं मिला, कितना मिला और एक्चुअल में जाकर उन्होंने कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिए। अगर आपका कोई एक्सपीरियंस हो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिलहाल वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज कमेंट करिएगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।